Hello guys, what is up, my name is Pradeep Kumar. इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ कि expenses of software engineer living in Hyderabad. चाहे आप software engineer हैं या नहीं हैं, अगर आप Hyderabad जैसे सिटी में रह रहे हो, प्राइम सिटी के अंदर आप रह रहे हो, तो मंथली एक्सपेंस कितना होने वाला है, कितना आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। बिकॉज आप पहली बार किसी सिटी के अंदर मूव करते हो, आपको नहीं आइडिया होता कि वहाँ पे किस तरह का रेंटल है, फ्लैट्स वगैरह के क्या प्राइस चल रहे हैं और किस तरीके का लोकल इन्वायरमेंट है, लाइक लोकल लोग कितना पैसा लेते हैं, फॉर एग्जांपल मेड वगैरह। तो उन सब के बारे में बात करेंगे। सारे कंपोनेंट्स को डिवाइड करके मैं आपके लिए प्रेजेंट कर रहा हूँ इस वीडियो के अंदर। तो इसको अंत तक देखना तो आपको अच्छा आइडिया लगेगा कि Hyderabad के अंदर जो आपका एक्सपेंसेस है वो किस रेंज में रहेगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अपील है, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए कि आप कब Hyderabad में मूव कर रहे हैं और आपका एक्सपेंस कितना है Hyderabad के अंदर। चलिए इस वीडियो को फाइनली स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो एक्सपेंस होता है software engineer का, किसी भी इंसान का, वो है फ्लैट, कि भाई रहूँगा कहाँ मैं। तो फ्लैट और पीजी का जो खर्चा है वो Hyderabad के अंदर आपका बारह से अठारह हज़ार के बीच में आता है। मेरा जो है वो जो फ्लैट प्लस सिक्योरिटी उसका है वो फोर्टीन के के अराउंड मुझे पड़ता है, because I am living in a three B H K and मैं डेढ़ साल पहले यहाँ मूव किया था। तो अभी जो रेंट्स हैं वो बढ़ गए हैं। अगर आप थ्री बी एच के लेते हो तो वो आपको फिफ्टी, फोर्टी या फिफ्टी की रेंज में ही आपको मिलेगा एंड आपको approx fifteen to twenty K per person आपको देना पड़ेगा थ्री बी एच के में। तो मैं जो देता हूँ वो फोर्टीन के मेरा जो फ्लैट प्लस सिक्योरिटी जो होती है उसकी वो है। एंड फिर आपका आता है रेंटल एक्सपेंसेस। रेंटल एक्सपेंसेस में आप जैसे आप बेसिक अमेनिटीज़ जो आपको चाहिए, वॉशिंग मशीन आप रेंट करते हो, फ्रिज रेंट करते हो, माइक्रोवेव अवन हो गया, और आपके सोफ़ाज़ जो बेसिक फर्नीचर है जो आपको चाहिए वो आप रेंट करते हो। ये सब शेयरिंग में होता है, इसलिए जो पर पर्सन कॉस्ट जो मुझे आती है वो वन से वन पॉइंट फाइव के के बीच में आती है। आपके अकॉर्डिंग वो पता चल जाएगा कि आप किस तरीके का ले रहे हो चीज़ें। तो मेरी जो आती है रेंटल एक्सपेंस वो वन के के अराउंड आती है। फिर जो मेन खर्चा होता है कि इलेक्ट्रिसिटी बिल कितना आता है, किस रेंज में यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है। तो सिंस Hyderabad में इस समय काफ़ी गर्मी है तो आप यूज़ करोगे, एसी यूज़ करोगे, आप फ्रिज यूज़ करते हो, बहुत सारी चीज़ें आपकी यूज़ होती हैं। तो आप पर पर्सन अज्यूम कर सकते हो कि जो मेरा बिजली का बिल है वो टू के आ रहा है, क्योंकि मेरा टू के है पर पर्सन यहाँ पे। तो उस हिसाब से वो लोकेलिटी भी थोड़ा बहुत डिपेंड करता है, बट इतना आप अज्यूम कर सकते हो। फिर last but not least in living expense है कि मेड, क्योंकि आप घर में आप रहते हो वही हमको डिटरमाइन करता है कि हम इंसान और जानवरों के बीच में जो डिफरेंस है वो है कि हम थोड़ा सफाई से रहते हैं, है ना। तो आपको अगर इंसानों की तरह रहना है तो एक मेड चाहिए होगी आपको सफाई करने के लिए। तो वो मेड का जो खर्चा आता है यहाँ पे चार हज़ार तक का आता है, चार से पाँच हज़ार तक भी आता है। तो आप पर पर्सन जो कॉस्ट है वो वन पॉइंट फाइव के अज्यूम कर सकते हो, बिकॉज क्लीनिंग एक्सपेंसेस में और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, लाइक उनके इक्विपमेंट्स और जो भी बेसिक जो उनकी चीज़ें होती हैं। हमने बात कर ली लिविंग एक्सपेंस के बारे में। दूसरा जो सबसे बड़ा खर्चा आता है वो food एक्सपेंसेस। आप रहने वाले हो तो आप खाना भी खाओगे, आप आपको किचन भी, भी सेटअप करना है, गैस, गैस के खर्चे हो गए, आपके कुक का खर्चा हो गया, तो उन सब के बारे में थोड़ी बात करते हैं।
Food expenses जो पर मंथ आता है, कुक है सबसे इंपॉर्टेंट, आपको कुक लगवाना है या आप बाहर से करोगे, बिकॉज आप सिटी में रह रहे हो, आप लॉन्ग टर्म रहोगे यहाँ पे तो आप सस्टेन नहीं कर सकते बाहर का खाना रोज़। सो यू विल प्रेफर कि कुक लग जाए या चीज़ें जैसे मेरा है, मेरा ब्रेकफास्ट और लंच जो है वो कंपनी के अंदर ही होता है, हमें डिनर का सोचना पड़ता है। तो अगर कई लोगों का ब्रेकफास्ट लंच भी नहीं होता तो उनको कुक चाहिए प्रॉपर, जो ब्रेकफास्ट बनाए, लंच बनाए, डिनर बना के उनको दे, तो उसके लिए आपको कुक लगवाना पड़ेगा। मिनिमम जो कॉस्ट आएगी कुक की वो पर पर्सन टू के आएगी आपकी, दो हज़ार के अराउंड पड़ेगा आपको। एंड आजकल क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो वो थोड़ा हाई भी जा रहा है, कभी बढ़ रहा है कुक के एक्सपेंसेस भी। और उसके अराउंड जो ग्रॉसरीज़ हैं वो वन के के अराउंड मान सकते हो आप। ये डिपेंड करता है कि आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आप किस तरह का मेंटेन करते हो, ये बहुत ज़्यादा भी बढ़ सकता है और थोड़ा बहुत कम भी हो सकता है। तो टोटल food expenses मैं थ्री के टू फोर के मान के चल रहा हूँ। एंड हमारा जो लिविंग एक्सपेंस आया था वो सेवनटीन पॉइंट फाइव के के अराउंड आया था। अब आप सिटी के अंदर हो, आपको ऑफिस भी जाना है तो उसके लिए कम्यूट भी आप करोगे। जनरली जो ऑप्शंस हैं आपके पास वो है ऊबर, ओला एंड रैपिडो, जो आप बाइक्स करते हो या शेयरिंग ऑटोज़ में आप जा सकते हो। तो ऑन एन एवरेज आप, मेरी जो कॉस्ट आती है वो मेरी बाइक की आती है वो two to three K per month आती है, बिकॉज पेट्रोल काफ़ी महंगा है एंड बाइक तो अपनी बहुत ज़्यादा पेट्रोल पीती है। हम इस बारे में ना ही डिस्कस करें तो ठीक है, बिकॉज वो अपनी पर्सनल चॉइसेस हैं। लेकिन आप इतने में आप मैनेज कर सकते हो, टू टू थ्री के में आप मैनेज कर सकते हो अपना। फिर हम बात करते हैं अब हमारा लाइक वीकेंड पे, जैसे वीकेंड वगैरह पे आप बाहर जाते हो दोस्तों के साथ तो उसमें तो फिर अनलिमिटेड खर्चा होता है। बट आप अगर नॉर्मल डाइनिंग मान के चलें तो पर वीक आप वन के अज्यूम कर सकते हैं या फाइव हंड्रेड के अराउंड अज्यूम कर सकते हैं। तो वो टू टू थ्री के अगर मैं लेके चलूँ अपर बाउंड तो हमारा पर मंथ इतना खर्चा आपका वीकेंड आउटडोर एक्टिविटीज़ वगैरह में आएगा। एंड फिर वो तो लाइक मिसलेनियस है, ये लाइक नेसेसिटी नहीं है, but this is like minimum I am considering in my expenses which I do. And outdoor हो गया तो यही सब बेसिक एक्सपेंसेस यही सब होते हैं आपके, ज़्यादा कुछ है नहीं इनके अलावा, क्योंकि आप फिर जो शॉपिंग वगैरह है वो आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है, वो मैं इसमें इंक्लूड नहीं करना चाहूँगा। तो अब जैसे टोटल जो एक्सपेंस आ रहा है, लाइक हमारा जो रहने का आया लिविंग एक्सपेंस में हमने सब कंसीडर किया तो वो सेवनटीन पॉइंट फाइव के के अराउंड आया। food expenses आपका थ्री के थ्री थाउजेंड के अराउंड आया। पेट्रोल या कम्यूट का जो आया वो थ्री थाउजेंड के अराउंड आया। And weekend parties four K total मैंने पर मंथ का कंसीडर किया है। आउटडोर food वगैरह वो सब हो गया, वो टू के मैंने कंसीडर किया है। तो टोटल जो मेरा एक्सपेंस आता है वो थर्टी के के अराउंड आता है। एंड सिंस थर्टी के तब आ रहा है क्योंकि मेरा यहाँ पे जो फ्लैट और पीजी का जो है वो फोर्टीन के आ रहा है। कई लोगों का यही ट्वेंटी के है। For example two B H K अगर आप अच्छी सोसाइटी में लेते हो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का मिल रहा है, तो आपको पर मंथ ट्वेंटी के मिनिमम पे करना पड़ेगा, तो वो आपका बढ़ जाएगा। तो try to minimise your cost in कि आप ज़्यादा सर्च करो फ्लैट के बारे में, उन एरियाज़ में सर्च करो जहाँ पे अनएक्सप्लोर्ड है, थोड़ा सा डिस्टेंस ज़्यादा कर लो तो आप ये कॉस्ट रिड्यूस कर सकते हो और ज़्यादा।
बिकॉज बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जैसे Hyderabad के अंदर ही, जिसमें मैं वीडियो भी बनाऊंगा, तो दस किलोमीटर की रेंज में अगर आप जाते हो, थ्री बी एच के का जो प्राइस है वो ट्वेंटी के तक आ सकता है, ट्वेंटी फाइव तक भी है। तो थोड़ा सा दूर जाना पड़ सकता है, उसमें फिर आपकी कम्यूट कॉस्ट थोड़ी बढ़ जाएगी, बट जो रेशियो है वो से वो ज़्यादा ही आप बचा पाओगे उससे। बट जनरली लोग प्रेफर करते हैं कि ऑफिस से पाँच किलोमीटर से ज़्यादा हो ही ना डिस्टेंस, बिकॉज पब्लिक ट्रांसपोर्ट में इतना ज़्यादा आ जाएगा। अगर पर्सनल कम्यूट है तो वो बात अलग है, लॉन्ग टर्म सेटलमेंट प्लान है वो बात अलग है। तो मिनिमम जो खर्चा आता है वो थर्टी के के अराउंड आता है, एंड ये थर्टी फाइव भी हो जाता है, कभी थर्टी तक भी रहता है, कभी थोड़ा नीचे भी जा सकता है। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो, आपको पता चला हो क्या क्या एक्सपेंसेस हैं, ताकि आप मेंटली प्रिपेयर हो जाओ कि इतना खर्चा तो आपका आने वाला है। बिकॉज जैसे आप इंटर्नशिप के लिए कुछ लोग आते हैं, उनको मिलते ही पचास हज़ार है, तो उनका अगर अगर वो यहाँ रहते हैं इस तरीके से तो उनका सारा पैसा बच जाए, ख़त्म हो जाता है, बचता कुछ नहीं है। तो आप जब नेगोशिएट करो सैलरी वगैरह किसी के साथ, एचआर के साथ, तो इन फैक्टर्स को भी ध्यान रखो कि भाई एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा है इसलिए सैलरी ज़्यादा है, तो वो इक्विवेलेंट ही लगती है। तो ये सब चीज़ों को ध्यान में रखना आने से पहले। और भी कोई क्वेरी है, कोई फ्लैट नहीं मिल रहा है तो कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं तुम्हारी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। यही इस चैनल का मोटिव है कि जो भी इंजीनियर, software engineers, स्टूडेंट्स हैं उनकी हेल्प हो पाए। तो please subscribe to this channel and like the video, comment करके बताओ कैसी लगी वीडियो, क्या ऐसी वीडियोज़ और आनी चाहिए, टॉपिक सजेस्ट करो कि कौन से कौन से टॉपिक्स पर वीडियो मैं बनाऊँ। मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार, I will see you in the next one.